ये हैं मुसलिम देशों की साथ सबसे खुबसूरत और सकसेस्फुल महिलाएं मिडल इस्ट के देशों का जिक्र आते ही सबसे पहले हिंसा और पाबंदियों की बात जेहन में आती है यहां के ज्यादतर देश हिंसा में जूज रहे हैं इसके साथ ही बुरका और हिजाब यहां की महिलाओं की जिन्दगी का आहम हिस्सा है हाला कि इन तमाम पाबंदियों की बीच भी यहां की महिलाएं हर फील्ड में अपनी काबिलियत आलोहा मनवा रही हैं बात इंटर्टीनमेंट इंडिस्ट्री की हो या फिर ब्यूटी कॉंटेस्ट की सभी जगह यह आगे हैं यहां हम मिडल इस्ट के देशों की काम्याब और खूबसूरत महिलाओं के बारे में बता रहे हैं जॉर्डन के क्वीन राइना अल अब्दुल्ला अपनी खूबसूरती और फिटनेस को लेकर हमेशा चर्चा में रहती हैं 46 की उम्र में वो न सिर्फ बेहत फिट हैं बलकि अपना काफी वक्त सोशल वर्क में बिताती हैं इसके साथ ही वो एजिकेशन, हेल्थ, समुदायों को मजबूत बनाने और युवाओं से जुड़े मुद्दों पर वकालत का काम भी करती हैं वो सोशल मीडिया पर भी काफी एक्टिव रहती हैं ट्विटर पर उनके 40 लाग से ज़्यादा फॉल्लवर्स हैं सोफिया मुरको की म्यूजिक इंडस्ट्री से जुड़ी हैं वो मशूर पॉप स्टार और एक ट्रेस हैं दुनिया भर में भले ही उनकी लोकप्रियता ज्यादा आना हो लेकिन मिडल इस्ट में काफी मशूर हैं साल 2013 में वर्ड एक्चुलेटी ने उन्हें दुनिया की 50 सबसे खुबसूरत महिलाओं की लिस्ट में 15 वे नमबर पर रैंकिक दी थी हाफिया लेबनान की सिंगर और एक ट्रेस हैं 2006 में उन्हें पीपल्स मैगाजीन की 50 सबसे खुबसूरत लोगों की लिस्ट में शामिल किया गया था उन्हें कई बार अपने रिवीलिंग लुक के लिए आलोचना भी जहलनी पड़ी आसकमेंड.com की Most Desirable Woman की लिस्ट में भी उन्हें आठवी रैंक मिली थी शिरीन अबदेलनौर, उमुर 49, सिंगर, मौडल और एक ट्रेस, लेबनान शिरीन लेबनान की मशूर सिंगर, मौडल और एक ट्रेस हैं उनके कई एलबम हिट साबित हुए जिससे अरब में उन्होंने खासा नाम कमाया उन्होंने काफी फिल्मों में भी काम किया है, 2002 में बेरूप में उन्हें मौडल ऑफ द वर्ल्ड के खिताब से नवाजा गया था मिहरीरी में मशूर पॉप आर्टिस्ट और एक ट्रेस हैं अपने पहले वीडियो से ही उन्होंने अरब वर्ल्ड में धमाल मचा दिया था अब वो बिजनेस वुमन भी बन चुकी हैं 2007 में उन्होंने कोवित में अपनी जवैलरी लाइन शुरू की थी ग्रैबियला बोरेच ग्रैबियला लेबनान की मशूर मॉडल और एक ट्रेस हैं 2005 में उन्होंने मिस लेबनान का क्राउन अपने नाम किया था खुबसूरत लोग के साथ ही वो अपनी काबिलियत के लिए भी जानी जाती हैं उन्हें अर्बी के अलावा अंग्रेजी, फ्रेंच, चाओर स्पैनिश भाषाएं भी आती हैं मोना अबाउ हमजे मोना लिबनान की मशूर टीवी परसनालिटी और प्रेसेंटर हैं टीवी शो टॉक अफ़ टाउन की होस्टिंग के लिए जाना जाता है इसके साथ ही वो सिंगर, एक्टर और कमाल की पेंटर भी हैं 2012 में मोना को मोस्ट पावरफलर अरभुमन की एक साव महिलाओं की लिस्ट में भी शामिल किया गया था